गन्ने का भाव बढ़ाने की मांग को लेकर किसानों ने शुगर मील के काटे के सामने धरना दिया किसानों के धरने से शुगर मील में गन्ने की तोल बंद हो गई जिसे से शुगर मील में गन्ना जाना बंद हो गया गन्ना नहीं पहुँचने के कारण शुगर मील में गन्ने की पेराई भी बंद हो गई गन्ने का भाव बढ़ाने की मां को लेकर किसानों ने करीब दो घंटे तक शुगर मील में पेराई बंद रखी इस दोरान किसानों ने सरकार के खिलाफ जमकर नारे बाजी की किसानों ने सरकार से गन्ने का भाव 450 रुपे परती किविंटल देने की मांग की किसानों का आरोप है कि पडोशी राजे पंजाब में गन्ने का भाव हरियाना से ज़्यादा है जबकि हरियाना में गन्ने की खेती ज़्यादा होती है किसानों का कहना है कि इस बार भाव कम होने से गन्य की खेती नुक्सान ख्वासोधा शाबित हो रही है कम भाव के कारण किसानों को गन्य की कटाई, मजदूरी और सुगर मिल तक ट्रेक्टर में लेकर आने का खर्च भी पूरा नहीं हो रहा है किसान नेताओं का कहना है कि गन्ये का भाव बढ़ाने की मांग को लेकर प्रतिनी धी मंडल सरकार के नेताओं से मिल चुका है किसानों का आरोफ है कि गन्ये का भाव बढ़ाने को लेकर सरकार का रवय या सकारात्मक नहीं है सरकार की अंदेखी से किसानों को भारी नुक्सान हो रहा है किसानों का कहना है कि इस बार गन्यम में बिमारी भी ज्यादा है फसल में बिमारी और कम भाव के काण किसानों को दोहरा नुक्सान हो रहा है सरकार की अंदेखी के विरोध में किसानोंने कांटा बंद रखने के बाद शुगर मील के गेट पर धरना शुरू कर दिया किसानों का कहना है कि उनका धरना दिन और रात चलता रहेगा किसान 9 जनुवरी तक शुगर मेल के गेट पर धरना देंगे इसके बाद आगे के आंदोलन की रणनेती बनाई जाएगी किसानों का कहना है कि उनकी मांगे पूरी नहीं होने तक आंदोलन चलता रहेगा वहीं किसान नेताओं का कहना है कि आवशकता पढ़ने पर आंदोलन को परदेश स्तर पर भी चलाया जाएगा यहाँ पर जो मी परसासना उसकी लाप्रवाई को देखते हुए हम अलग से लिशिजन ले सकते हैं इसकी आवश्य में हमें गन्ना इसकी मांग कर रहे हैं जो की अमारी लागत बहुत जादा बढ़ गई और गन्ने में बीमारी बहुत जादा है जिसकी ही और और स्टेटों ने भी गंन्या का रेट बढ़ा दो है जब कि हमारी सरकार उसने गंन्या का रेट पीशले साल जाए। तो इसकार करते हैं इतने बार मांग करने बार भी कंदेगा पाचारी चाथ उनके पिप शिकूर्टों इधेरे कि अब की बार पिमारी जाता है लेपर गारेट जाता है इसकार मुलें हम इसकार से करने का अब